तो दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही कम समय, कम मेहनत और सस्ते में लौकी की बहुत ही शानदार मिठाई की रेसिपी लेकर आए हैं, जो इस फेस्टिवल में आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। बाज़ार की मिलावटी मिठाइयों से अगर आपको बचना है तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और सबकी तारीफ़ें पाइए।
तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं।
तो लौकी देखते ही किसे किसे टेंशन होती है दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर हम इसकी सब्ज़ी बनाते हैं तो घर वालों को टेंशन होती है और मीठा बनाना होता है तो सबसे ज़्यादा टेंशन हमें होने लगती है, क्योंकि इसे ग्रेट करना सबसे बड़ा सरदर्द होता है, काफ़ी समय लगता है। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक लेकर आई हूँ, तो इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमने लौकी को छील लिया है और इसके बड़े-बड़े टुकड़े हम कर रहे हैं। अब क्या दोस्तों ग्रेट करना है? नहीं नहीं दोस्तों, इतना टाइम आज की बिजी लाइफ में किसके पास है और इसमें काफ़ी मेहनत भी लगती है। तो मुझे तो ये ट्रिक बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि इसे ग्रेट करना और फिर इसका मीठा बनाना। तो इसके लिए मैंने ना एक काम किया है, इसके बड़े-बड़े टुकड़े कर लिए हैं ताकि हमारा घंटों का काम मिनटों में हो जाए। और कुकर में लेना है सिर्फ दो चम्मच देसी घी। इसमें हमें ये बड़े टुकड़े लौकी के डाल देने हैं और इसे थोड़ा फ्राई करना है। दोस्तों लौकी को हम घी में जब भूनते हैं ना तो इसका स्वाद ही बहुत अच्छा आता है। तो इसे आपको थोड़ी देर भून लेना है और फिर हम इसमें डालेंगे दूध। तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि ये मैं कैसी मिठाई बना रही हूँ, तो यही तो एक सस्पेंस ट्रिक है जो आपको आगे पता चलेगी। तो अब दोस्तों हमने इसमें डाल दिया है एक कप दूध। तो आज की मिठाई में हम मावा, खोवा, मिल्क पाउडर किसी का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे और इसका ढक्कन लगाकर हमें हाई फ्लेम पर छः से सात सीटी लगा लेना है। दोस्तों अब आप मुझे ये कहिए कि अगर हम ग्रेट करते तो इतनी जल्दी हमारी रेसिपी बनती नहीं, बहुत जल्दी ये बनेगी और लास्ट में आप देखिएगा कि ये कितनी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं दूध का कलर बिल्कुल मावे जैसा हो चुका है, इसमें दानेदार टेक्सचर भी आ चुका है और लौकी भी पक चुकी है। अब हमें इसे अच्छे से मैश करना है। ये देखिए दोस्तों एकदम सॉफ्ट, एकदम मुलायम हो चुकी है ये लौकी। और अब हमें इस पे डालना है ग्रीन कलर, फूड कलर। तो दोस्तों यहाँ पर आज हम lauki ki mithai बना रहे हैं तो इसमें कलर तो जब तक नहीं डालेंगे मिठाई का वो लुक ही नहीं आएगा, लेकिन आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें एक और तैयारी करनी है। तब तक इसे हाई फ्लेम पर रखिए ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो रिड्यूस हो जाए। तो यहाँ पर हमने मिक्सर का जार लिया है, इसमें डालेंगे हम dessicated coconut और काजू और इसे हमें पीस लेना है। दोस्तों इस तरीके से पीसेंगे तो ये जो हम मीठा बना रहे हैं ना, इसमें दानेदार टेक्सचर भी आएगा और इसमें रिचनेस भी आएगी।
तो अब हमें सबसे पहले डालना है पनीर। जी हाँ दोस्तों, खोवा या मावा अभी फेस्टिवल के समय में बाज़ार में मिलता नहीं है और मिलता है तो उसमें काफ़ी मिलावट होती है। तो आप खोवे की जगह पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं जो बहुत आसानी से बाज़ार में मिल जाता है। साथ ही हमने इसमें शक्कर और इलायची का पाउडर भी डाला है और इसे पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों देखिए, शक्कर डालने के बाद इसमें फिर से काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर रिलीज़ होगा, लेकिन आप हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे तो सारा जो मॉइस्चर है बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। अब हमें इसमें दोस्तों जो हमने काजू और जो dessicated coconut रखा था ना पीस कर, वो भी डाल देना है। लेकिन दोस्तों वो आपको लास्ट में डालना है क्योंकि काजू ना बहुत जल्दी कुकर में या कढ़ाई में लगने लगता है, तो आपको उसे बाद में डालना है। और फिर इसे हमें अच्छे से मिलाने के बाद लगातार चलाते हुए इसे पकाना है। जैसे जैसे आप इसे पकाएंगे ना दोस्तों, इसमें एक बहुत ही क्रीमी, बहुत ही अच्छा टेक्सचर आने लगेगा। और जो हमने पनीर डाला है ना, वो तो इसमें इस तरीके से मिक्स हो जाएगा कि सबको लगेगा इसमें हमने मावा ही डाला है। ये देखिए दोस्तों, लगातार चलाते हुए मैंने इसे हाई फ्लेम पर ड्राई किया है। चाहे तो आप नॉनस्टिक कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान से इसे लगातार चलाइए ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुकर को ये बिल्कुल छोड़ने लगा है, तब तक हमने इसे पकाया है। जब वो छोड़ने लगे तब आप समझ जाइएगा कि आपकी मिठाई बहुत अच्छे से सेट होगी। चलिए अब ये कुकर को छोड़ने लगी है। हमारा जो बेस है वो तैयार हो चुका है। इसे हमें सेट करने के लिए रखना है। तो मैंने यहाँ पर एक केक टिन ले लिया है, इसके अंदर मैंने एक बेकिंग पेपर डाला है और अब हम मिठाई का जो बेस है उसे डालकर अच्छे से फैलाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं स्पैचुला पर ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब ये बहुत अच्छे से सेट होगी। और इसे अच्छे से इवनली हमें स्प्रेड करना है और फिर इसे हमें सात से आठ घंटे के लिए रख देना है। मैंने यहाँ पर इसे फ्रिज में रखा था लगभग पाँच से छः घंटे के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और जैसे ये सेट होगी ना, हमें साइड का जो एजेस है उसे लूज़ करना है क्योंकि जो हमने पेपर लगाया है वो सिर्फ दो ही साइड को कवर कर रही है। और इसे आसानी से हमें निकाल कर अच्छे से कट करना है। अगर आपके पास बेकिंग पेपर या बटर पेपर नहीं है तो आप प्लेट में भी इसे सेट कर सकते हैं, तब भी आसानी से इसकी बर्फ़ी निकल जाती है। ऊपर चांदी का वर्क लगाएंगे और इसके पीसेस हम कट करेंगे। तो दोस्तों अब जो मिठाई है वो परफेक्ट कैसे बनी है, देखिए जैसे हम इसे कट करेंगे ना तो ये बिल्कुल भी नाइफ में चिपक नहीं रही है। इसका मतलब ये बहुत अच्छे से सेट हुई है और इतनी सॉफ्ट है कि खाने में इतनी मज़ेदार लगती है।
बिल्कुल मक्खन की तरह मुंह में घुल जाती है। ये देखिए दोस्तों, जैसे मैं कट कर रही हूँ आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये बनी है। और इसका जैसे हम एक पीस निकालेंगे ना, कितनी परफेक्ट तरीके से इसकी कटिंग या इसके पीसेस हुए हैं। बहुत अच्छी रेसिपी है दोस्तों। इतने आसान तरीके से अगर आप ये मिठाई बनाना सीख जाएंगे ना तो ये मेरी गारंटी आपको सब यही पूछेंगे कि आपने इसे किस हलवाई की दुकान से मंगाई है, या फिर आप अगर कहेंगे ना मैंने बनाई है तो आपसे ये रेसिपी ज़रूर लेकर जाएंगे। बहुत अच्छी बनती है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा काजू, पिस्ता और रोज़ पेटल से गार्निश किया है। अब इसे मैं तोड़कर दिखाती हूँ कि ये कितनी अच्छे से बनी है। खाने में ये बहुत डिलीशियस लगती है। तो ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल बाज़ार की महंगी मिठाई लग रही है जो हमने घर की कुछ ही चीज़ों से बनाकर तैयार की है। और इतनी कम मेहनत में अगर ऐसी मिठाई बन जाए तो क्या कहना, क्योंकि बाज़ार की मिलावटी मिठाई से ये कई गुना ज़्यादा अच्छी है।